महंगाई के इस तोर में जहां एक और मध्यम बर्गिये लोगों की कमर वैसे ही तूप चुकी है तो दूसरी ओर बिहार बालों के लिए एक ऐसी खबर है जिसे सुनने के बाद आपको थोड़ी डेंशन हो सकती है कहा जा रहा है कि एक अपरेल 2014 से बिहार के लोगों को बड़ा छटका देनी की तैयारी चल रही है तो क्या है खबर और अगर ऐसा होता है तो कितना प्रतिशत बिजली का रेट पढ़ जाएगा वो भी चलिए हम आपको बताते हैं दरसल बिहार में 1 अपरेल 2024 से बिजली दर में इसाफा हो सकता है। नेवित्तिय वर्ष में चार दश्मलाव ती, आठ फीसरी बिजली महवी होनी की संभावना है। दरसल बिजली कमपनियों की ओर से विहार विदुत विनियामक आयोग के सामने इससे संबंधित याचिका सौपती गई है। पिछले कई वर्षों की तरह इस्ताल भी कमपनी ने अनुदान रहित याचिका दायर की है। कमपनियों की तरफ से फिक्स चार्ज में कोई बढ़ुतरी नहीं करने का प्रस्ताव दिया गया है। वैसे विदुत नियामक आयोग कमपनी की याचिका पर जन सुनवाई के बाद ही अन्तिम फैसला लेगा। दरसल बिजली कमपनी हतसार 15 नवंबर तक बिजली दर्ग का प्रस्ताव आयोग को सौथी रही है। इसी के तहट Transmission Company की ओर से बिहार State Power Transmission Company Limited बिहार Grid Company Limited और State Load Dispatch Center ने अलग-अलग याजिका दायर की है। इसके अलावा घरेलू विवसाइक और अत्योगिक श्रेडी के उप्खताओं के बिजली दर तैक करने के लिए North बिहार Power Distribution Company Limited और South बिहार Power Distribution Company Limited अलग-अलग याजिका दायर की है। से 595 करोड 89 लाख का अंतर होगा। इसके जाते वितियवर्ष 2023-24 में 441 करोड 18 लाख का अंतर आएगा। इस तरहा कुल 1036 करोड 97 लाख का नुक्सान होगा। इस नुक्सान को पुरा करने के लिए 3.03 की सदी की बढ़ोतरी जरूरी है लेकिन Company ने, SS याने बिना मीटर वाल प्रस्ताव के साथ ही Company ने घयर घरेलू और IAS एक श्रेणी के उप्भुकताओं के लिए KBS आधारित बिलिंग 400 कवी पर HTS और 122 कवी पर HTS के लिए नई टैरिफ श्रेणी की शुरुवात की बात कही है। राजय की वास्तविक मांग के हिसाब से दिन के समय टैरिफ संरचना में परिवर्तन किया जाएगा। समय पर online पेमिट करने वाले HT स्रेणी के उप्भुकताओं को नुदान भी देने का प्रस्ताव दिया गया है। सरकारी बिलिंग में भुकताओं के तीथी में बदलाव ह यदि विजली कमपनियों की बात पर सुनवाई होती है और इस पर कुछ फैसला आता है तो क्या बिहार वालों को बड़ा जटका लगने वाला है क्योंकि तैयारी तो ऐसी ही है और यदि ऐसा होता है तो बिहार वालों को विजली का करन्ट लग सकता है मतलब विजली दरों म इजाफा देखने को मिल सकता है फिलाल बने रहे लाइब सिटीज के साथ